Hey guys, welcome back to my channel drama series. Part thirteen तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि नागरानी यामिनी को पूरी तरह नागिन बना देती है और यामिनी अपने आपे से पूरी तरह बाहर आ जाती है। तो बंटी उस पत्थर को लेकर यामिनी को शांत करने की कोशिश करता है, पर उस पत्थर का भी असर यामिनी पर कुछ भी नहीं होता। तो सारुत यामिनी को शांत करता है और कहता है, यामिनी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता अगर तुम नागिन बन जाओ, मैं फिर भी तुमसे बहुत प्यार करूंगा। और सारुत यामिनी को शांत करने की कोशिश करता है। तो इधर बंटी के भी मंत्र का असर यामिनी पर होने लगता है और यामिनी पूरी तरह नॉर्मल हो जाती है। तो सारुत और बंटी ये देखकर बहुत ही खुश हो जाते हैं। इधर नागरानी पूरी तरह पगला जाती है और फाइनली नागरानी को रियलाइज होता है कि सारुत ने कभी भी उससे प्यार नहीं किया, वो हमेशा से यामिनी से ही प्यार करता था, इसलिए उसके प्यार ने यामिनी को फिर से इंसान बना दिया। और नागरानी यही सब सोच सोच कर खूब फूट फूट कर रोती है। आगे सारुत बंटी को कहता है, तुम जाओ आराम करो, मैं तब तक यामिनी का ख्याल रखता हूँ, कल सुबह तुम रख लेना। तो बंटी कहता है ठीक है, और बंटी आराम करने के लिए चला जाता है। तो सारुत यामिनी का अच्छे से ख्याल रखता है और यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। अगली सुबह नरसिम्हा अपने कुछ बंदों के साथ सारुत के घर पर टपक पड़ता है और यामिनी को जबरदस्ती वहां से ले जाने की कोशिश करता है, क्योंकि नरसिम्हा को लगता है कि यामिनी के शरीर में अभी भी नागरानी है और अगर उसे नागरानी से पीछा छुड़वाना है तो उसे यामिनी को जान से मारना होगा, तभी वो नागरानी को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर पाएगा। तो सारुत और सारुत की फैमिली नरसिम्हा को रोकने की कोशिश करती है, पर नरसिम्हा बंदूक के दम पर यामिनी को किडनैप करके वहां से लेकर चला जाता है और सारुत को घायल भी कर देता है। तो सारुत के परिवार वाले ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और अपने बेटे की ऐसी हालत देखकर पूरी तरह परेशान हो जाते हैं। इधर जब नागरानी को ये सब पता चलता है तो वो गुस्से में आ जाती है और वो नरसिम्हा का सामना करने के लिए जाने लगती है कि तभी वहाँ पर नाग माता आ जाती है और नागरानी को जाने से रोक लेती है और कहती है, तुम्हारी शक्ति इतनी नहीं है कि तुम नरसिम्हा से लड़ पाओ और नरसिम्हा ये सब जानबूझकर कर रहा है तुम्हें मारने के लिए, इसलिए तुम्हें अपने आप को शांत रखना होगा और अपनी शक्तियाँ को वापस पानी होगी। वो बस तुम्हें उकसाने के लिए ये सब कर रहा है, प्लीज़ उस पर ध्यान मत दो और अपनी ध्यान में मन लगाओ, वही तुम्हारे लिए अच्छा होगा। तो नागरानी अपनी माँ की बात मान लेती है और ध्यान में चली जाती है। तो नाग माता भी नागरानी का साथ देती है और उसे नरसिम्हा के पास जाने से रोकती है। दूसरी तरफ रीचा अपने पापा से मिलने के लिए उसी गोडाउन में आती है कि तभी उधर से उसके पापा यामिनी और बंटी को किडनैप करके लाते हैं। तो रीचा ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और अपने पापा से पूछती है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। तो उसके पापा उसे बताते हैं कि अगर हमें नागरानी से अपना पीछा छुड़वाना है तो हमें यामिनी को रास्ते से हटाना होगा। तो रीचा अपने पापा को समझाने की कोशिश करती है कि इसमें यामिनी की कोई गलती नहीं है, वो बेकसूर है, इसलिए उसका इस्तेमाल करना वो छोड़ दे और उन लोगों को यहाँ से जाने दे। पर उसके पापा उसकी एक भी नहीं सुनते, उल्टा उस पर ही चिल्लाने लगते हैं। तो बेचारी रीचा शांत हो जाती है। दूसरी तरफ सारुत को होश आता है तो वो यामिनी को ढूंढने के लिए जाने लगता है, पर उसकी फैमिली उसे रोकती है। तो सारुत कहता है, मैं इस तरह हाथ पे हाथ धरे नहीं बैठ सकता, यामिनी मेरी वजह से खतरे में है, मुझे उसे बचाना ही होगा।
तो सारुत के पापा सारुत को नहीं रोकते और उसे जाने के लिए दे देते हैं। आगे सारुत वीर के पास जाता है और वीर को पूरी बात बताता है। तो वीर कहता है, तुम टेंशन मत लो, मैं नरसिम्हा का लोकेशन खोजने की कोशिश करता हूँ। और वीर अपनी पूरे टीम को लगा देता है नरसिम्हा का लोकेशन खोजने के लिए। आगे यामिनी रीचा को समझाती है कि वो अपने पापा को समझाए कि वो उन दोनों को जाने दे, क्योंकि उन दोनों को इस तरह बंदी बनाकर उन्हें कोई भी फायदा नहीं होने वाला। तो रीचा कहती है, मैं तुम पर कैसे भरोसा कर लूँ, मुझे भी नहीं पता कि कब नागरानी तुम्हारे शरीर को अपने वश में कर ले। तो बेचारी यामिनी रीचा को समझाती है। तो रीचा को भी यामिनी और बंटी के लिए बहुत बुरा लगता है और वो अपने पापा से बात करने के लिए जाती है, पर वो हिम्मत नहीं जुटा पाती कि तभी उसे वीर का कॉल आता है। तो वीर रीचा से हेल्प मांगता है और उसे पूछता है कि उसके पापा कहाँ पर है, पर रीचा वीर की हेल्प करने से मना कर देती है क्योंकि उसके पापा का सवाल होता है, क्योंकि अगर वहाँ पर पुलिस आ गई तो उसके पापा को जेल जाने से कोई भी नहीं रोक सकता। और रीचा यही सोचकर वीर को कुछ भी नहीं बताती क्योंकि रीचा अपने पापा से बहुत प्यार करती है। आगे रीचा अपने पापा को समझाने की कोशिश करती है पर उसके पापा उसकी एक भी नहीं सुनते। इधर सारुत के पापा ध्यान लगाते हैं कि आखिरकार यामिनी कहाँ पर है, तो उन्हें अपने ध्यान से कुछ क्लू मिलता है। तो सारुत के पापा ये सारुत को बताते हैं। तो वीर कहता है, जैसे तुमने इन्फॉर्मेशन दी है उसमें सिर्फ एक ही जगह फिट होती है, हमें वहीं पर जाना चाहिए। और उन लोगों को फाइनली नरसिम्हा के अड्डे का पता चल जाता है और वो लोग नरसिम्हा को पकड़ने के लिए जाने लगते हैं। इधर नरसिम्हा यामिनी को टॉर्चर करने का एक मौका नहीं छोड़ता और यामिनी को गुस्सा दिलाने के लिए बंटी पर गोली चला देता है। तो यामिनी ये सब देखकर और गुस्से में आ जाती है। तो रीचा ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और अपने पापा को रोकने की कोशिश करती है और उल्टा नरसिम्हा यामिनी को खूब टॉर्चर करता है ताकि नागरानी उसके शरीर से बाहर आए। और नरसिम्हा जानबूझकर यामिनी को गुस्सा दिलाने का काम करता है, पर बंटी यामिनी को शांत रहने को कहता है क्योंकि जब तक यामिनी शांत रहेगी तब तक नागरानी उसके शरीर में प्रवेश नहीं कर पाएगी। तो नरसिम्हा बहुत कुछ ट्राई करता है ताकि नागरानी यामिनी के शरीर में आ जाए, पर उसके सारे प्लान पर पानी फिर जाता है। इधर नागरानी को भी बहुत दर्द हो रहा होता है क्योंकि नरसिम्हा जिस तरह यामिनी को टॉर्चर कर रहा होता है उसका सीधा असर नागरानी पर भी हो रहा होता है। जितना यामिनी को दर्द हो रहा होता है उतना नागरानी को भी दर्द हो रहा होता है। तो नागरानी ये सबसे पूरी तरह परेशान हो जाती है और वो नरसिम्हा को मारने के लिए फिर से जाने लगती है। तो नाग माता उसे रोकती है। तो नागरानी कहती है, मैं इस तरह हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठ सकती, मैं उस कमीने नरसिम्हे को जान से मार डालूंगी। उसने पहले भी मेरे साथ बहुत कुछ किया है और अब उसके पापों का घड़ा पूरी तरह भर गया है, इसलिए आज मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। और नागरानी जाने लगती है। तो नाग माता उसे रोकती है। तो नागजीत कहता है, नागरानी आप मत जाइए, आप यहाँ रहकर अपनी शक्तियों को एकत्र कीजिए, मैं वहाँ पर जाता हूँ और उन लोगों को संभालता हूँ। तो नागरानी नागजीत को रोकती है क्योंकि वो नहीं चाहती कि नागजीत अपनी जान खतरे में डाले, पर नागजीत नागरानी की एक भी नहीं सुनता और उन बंदों से लड़ने के लिए अकेला चला जाता है।
इधर नरसिम्हा फिर से बंटी को गोली मारने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर नागजीत आ जाता है। तो सब नागजीत को देखकर पूरी तरह डर जाते हैं। आगे नागजीत सारे बंदों को अकेले ही मारने लगता है, पर वो नरसिम्हा के सामने नहीं जीत पाता और नरसिम्हा नागजीत को भी जान से मार डालता है। इधर जब नागरानी को इस बारे में पता चलता है तो उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर ही पहुंच जाता है। तो नागरानी अपना सारा तप तपस्या छोड़कर सीधा उस गोडाउन में आती है उन लोगों को सबक सिखाने के लिए। आगे नागरानी यामिनी के शरीर पर कब्जा कर लेती है और यामिनी सारे लोगों को चुन चुन कर मारती है और उनके किए की सजा देती है। तो नरसिम्हा नागरानी को पकड़ने की बहुत कोशिश करता है पर वो नहीं पकड़ पाता, क्योंकि नागरानी कुछ ऐसा ही जाल बिछाती है जिससे वो सारे बंदों को मार देती है पर उन्हें कोई नहीं मार पाता। इधर सारुत और वीर भी उस गोडाउन में पहुंच जाते हैं और उन बंदों से लड़ते हैं उस गोडाउन के अंदर जाने के लिए। आगे नागरानी रीचा को अपना निशाना बनाती है और उसे मारने की कोशिश करती है। तो नरसिम्हा ये सब देख लेता है।
और नर
नरसिम्हा उस चाकू से गुस्से से नागरानी पर वार करता है, पर वो वार नागरानी को नहीं बल्कि रीचा को लग जाती है, क्योंकि नागरानी बीच से गायब हो जाती है और नरसिम्हा अपनी बेटी को ही छुरा घोंप देता है।
तो
तो नरसिम्हा अपनी बेटी की ऐसी हालत देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और पागलों की तरह करने लगता है। पर नागरानी इस बात का बहुत ही उत्साह मनाती है और कहती है, तुमने अपनी बेटी को अपने हाथों से ही मार डाला, तुम्हें तुम्हारे पापों की सजा मिल गई, अब मैं तुम्हें जान से मारूंगी। तो नरसिम्हा नागरानी को मारने के लिए उठने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पर नरसिम्हा का बंदा आ जाता है और नरसिम्हा को बताता है कि पुलिस आ चुकी है, हमें यहाँ से जाना होगा। तो नरसिम्हा अपनी बेटी को उसी हालत में छोड़कर वहाँ से भाग जाता है कि तभी वहाँ पर वीर और सारुद भी आ जाते हैं और रीचा की ऐसी हालत देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। तो वीर रीचा की कंडीशन देखता है और कहता है इसकी सांस अभी भी चल रही है, ये जिंदा है।
तो
तो सारुद कहता है तुम इसे हॉस्पिटल लेकर जाओ, मैं यहाँ का मामला संभालता हूँ। तो वीर रीचा को हॉस्पिटल लेकर चला जाता है। आगे सारुद यामिनी को रोकने की कोशिश करता है तो नागरानी कहती है तुम अब यामिनी का चेहरा कभी भी नहीं देख पाओगे, बहुत जल्द यामिनी का शरीर मेरा हो जाएगा। तो सारुद नागरानी के सामने भीख मांगने लगता है कि वो यामिनी को छोड़ दे, पर नागरानी छोड़ने से मना कर देती है और कहती है जिस तरह मैं पूरी लाइफ अपने प्यार के लिए तरसी हूँ उसी तरह अब तुम तरसोगे। अब तुम्हें पता चलेगा कि अपने प्यार से दूर रहना कैसा लगता है। जब तुम इस दर्द से गुजरोगे तब तुम्हें पता चलेगा मेरे दर्द का कि मैं कितने दर्द से गुजरी हूँ। जैसे ही अगले लाल चांद की रात आएगी उस दिन यामिनी का शरीर पूरी तरह से मेरा हो जाएगा। और नागरानी ये कहकर वहाँ से गायब हो जाता है। तो बेचारा सारुत यामिनी के लिए कुछ भी नहीं कर पाता सिवाय पछतावे के। आगे बंटी और ऋचा को हॉस्पिटल ले जाया जाता है और उनका ट्रीटमेंट होता है। आगे ऋचा की कंडीशन उतनी अच्छी नहीं रहती क्योंकि उसका बहुत ही मेजर सर्जरी हुआ होता है। तो वीर ऋचा की ऐसी हालत देखकर बहुत ही परेशान होता है। तो सारुत कहता है टेंशन मत लो, ऋचा ठीक हो जाएगी। डॉक्टर ने कहा है ना इसकी कंडीशन अभी थोड़ी ख़राब है लेकिन ये अभी ज़िंदा है, ये बहुत जल्द ठीक हो जाएगी।
तो वीर ऋचा की ऐसी हालत देखकर बहुत ही परेशान होता है और ऋचा से कहता है, प्लीज़ ऋचा जल्दी उठ जाओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। इधर नागरानी यामिनी के शरीर को अपना शरीर बनाने की पूरी तैयारी कर लेती है। दूसरी तरफ नरसिम्हा दूसरे अघोरी के पास जाता है और उनके साथ एक डील करता है कि अगर वो नागरानी को मारने में उसकी हेल्प करेंगे तो वो उसे ढेर सारा पैसा देगा। तो वो अघोरी नरसिम्हा के साथ काम करने के लिए मान जाता है क्योंकि उस अघोरी के पास कुछ ऐसी शक्तियाँ होती है जिससे नागरानी पूरी तरह डरती है। और उस अघोरी के पास वो पत्थर भी होता है जिसे 500 साल पहले पुजारी जी ने यूज किया था नागरानी की आत्मा को उस मूर्ति में कैद करने के लिए। तो वह अघोरी नरसिम्हा को बताता है कि इस पत्थर में किसी की भी आत्मा अगर एक बार कैद हो जाती है तो उसका पुनर्जन्म कभी भी नहीं होता और वो इसी पत्थर में घुट घुट कर जीता है। तो नरसिम्हा ये सुनकर बहुत ही खुश हो जाता है कि इस पत्थर में नागरानी भी रहेगी और वो घुट घुट कर जिएगी। इधर सारुत पूरी तरह टेंशन में रहता है और वो सारे चीज़ का ब्लेम खुद पर लेने लगता है और वो सोचता है अगर 500 साल पहले वो नागरानी से ना मिला होता तो आज उसके अपनों की ऐसी हालत ना होती। तो सारुत डिसाइड कर लेता है अगर नागरानी उसे पाना चाहती है तो वो अपनी जान देकर अपनी फैमिली की जान बचाएगा और उस नागरानी से सबको मुक्त करवा कर रहेगा। और सारुत अपने पूरे फैमिली मेंबर को एक मैसेज भेजता है और उस मैसेज के जरिए सबको बताता है कि वो नागरानी के पास जा रहा है क्योंकि इस कहानी की शुरुआत मुझसे हुई थी तो मुझे ही इस कहानी को ख़त्म करना होगा। तो उसके सारे फैमिली मेंबर, दोस्त सब ये सुनकर पूरी तरह टेंशन में आ जाते हैं कि आखिरकार सारुत आगे करने क्या वाला है। इधर नरसिम्हा भी अघोरी के साथ उसी खंडर में जाता है नागरानी को मारने के लिए। तो नागरानी उस अघोरी का डटकर सामना करती है और उस अघोरी के कुछ बंदों को मार भी देती है, पर नागरानी उस अघोरी का सामना नहीं कर पाती क्योंकि उस अघोरी के पास वो लाल पत्थर रहता है। आगे वो अघोरी नागरानी के आत्मा को उस पत्थर में कैद करने का प्लान बनाता है और नागरानी पर ढेर सारे जादू टोना करने लगता है, पर वो जादू टोना नागरानी को नहीं बल्कि नागिन मोरा को लग जाती है क्योंकि नागिन मोरा नागरानी के सामने आ जाती है और वो इसी तरह नागरानी को बचा लेती है और यहीं पर नागिन मोरा की भी मौत हो जाती है। तो नागरानी को और गुस्सा आ जाता है और वो उन बंदों पर टूट पड़ती है, पर वो उस लाल पत्थर की वजह से उन लोगों से जीत नहीं पाती कि तभी वहाँ पर नागराज की एंट्री होती है और नागराज उन लोगों को सबक सिखाते हैं और नागराज नागरानी की हेल्प करते हैं उन लोगों से। तो नरसिम्हा पूरी तरह डर जाता है और वहाँ से भागने लगता है, पर नागरानी नरसिम्हा को भागने नहीं देती और उसे अपने चपेट में ले लेती है और उसे मारने ही वाले होती है कि तभी नरसिम्हा नागरानी से माफी मांगने लगता है और उनके सामने गिड़गिड़ाने लगता है और नागरानी से अपने जान की भीख भी मांगने लगता है। तो नागरानी रुक जाती है और उसे लगता है कि सच में नरसिम्हा को पछतावा हो रहा है, पर नरसिम्हा को कोई पछतावा नहीं हो रहा होता। वो नागरानी को भटका रहा होता है ताकि वो नागरानी पर वार कर सके और नरसिम्हा इसी मौके का फायदा उठाकर नागरानी पर वार कर देता है, पर नागरानी उसके जाल में नहीं फंसती, उल्टा उसे ही मार देती है और यहीं पर नरसिम्हा की भी मौत हो जाती है। आगे नागरानी नागराज को thanks कहती है उसकी हेल्प करने के लिए। तो नागराज कहते हैं, मैंने तुम्हारी हेल्प इसलिए की क्योंकि वो लोग तुम्हें चोट पहुंचा रहे थे और इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, लेकिन मैं तुम्हारी इससे आगे हेल्प नहीं कर सकता, इसलिए अपने बदले को छोड़ दो और अपने पुनर्जन्म पर ध्यान दो, क्योंकि तुम बहुत पाप कर रही हो। अगर तुमने अपने पाप को नहीं रोका तो तुम पुनर्जन्म नहीं ले पाओगी और तुम्हारा सपना हमेशा हमेशा के लिए अधूरा रह जाएगा। और नागरानी के पिता नागरानी को समझाने की कोशिश करते हैं, पर नागरानी अपनी जिद से नहीं हटती, तो उसके पिता भी मायूस होकर वहां से चले जाते हैं। आगे सारुद भी उस खंडर में पहुंच जाता है और नागरानी के सामने भीख मांगने लगता है कि वो उसकी जान ले ले पर यामिनी की जान छोड़ दे। तो नागरानी सारुद का यामिनी के प्रति इतना प्यार देखकर पूरी तरह गुस्से में आ जाती है और वो यामिनी को खूब टॉर्चर करती है। तो बेचारा सारुद पूरी तरह पगला जाता है और वो नागरानी के सामने भीख मांगने लगता है और कहता है, इन सब की शुरुआत मेरी वजह से हुई थी, प्लीज़ मेरी जान ले लो पर यामिनी की छोड़ दो। तो नागरानी भी कहती है, ठीक है, अगर तुम ऐसा चाहते हो तो ठीक है। और नागरानी सारुद की आत्मा को उसके शरीर से बाहर निकाल देती है। तो यामिनी सारुद की ऐसी हालत देखकर पूरी तरह रोने लगती है कि तभी वहाँ पर नाग माता आ जाती है नागरानी को समझाने के लिए और कहती है, तुम जिस प्यार का ढिंडोरा पीट रही हो, क्या वो प्यार तुम्हारा सच्चा था? क्या तुम भूल गई कि तुमने कैसे चाय वोंग को हासिल किया था? कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है, जब नागरानी चाय वोंग के करीब गई थी तो उसने चाय वोंग पर कुछ मंत्र फूका था, जिससे चाय वोंग उसकी खूबसूरती का दीवाना हो गया था और उसके प्यार में पड़ गया था। तो सारुत और यामिनी ये सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। तो नागरानी इस बात से भी इनकार कर देती कहती है, चायवोंग सच में मुझसे प्यार करता था, मैंने कोई भी जादू नहीं किया।
और
तो नागमाता कहती है, तुम सच्चाई को नहीं झुटला सकती, तुम्हें भी पता है तुमने राजकुमार चायवोंग को कैसे पाया था। राजकुमार चायवोंग तुम्हारी जिद है, ना कि तुम्हारा प्यार। तो नागरानी कहती है, अच्छा ठीक है, मैंने इस पर जादू किया था, लेकिन इन लोगों ने जो मेरे साथ किया, मुझे जिंदा जला दिया, क्या ये ठीक था? मुझे इंसाफ चाहिए। इन लोगों ने इतना बड़ा पाप किया, लेकिन फिर भी इन लोगों का पुनर्जन्म हो गया, लेकिन मुझे क्या मिला? मुझे 500 साल तक उस मूर्ति में कैद रहना पड़ा। क्या ये इंसाफ है आप लोगों का? कि तभी वहाँ पर नागरानी के पिता की भी एंट्री होती है और नागरानी के पिता नागरानी को बताते हैं कि जिस न्याय की वो बात कर रही है, उन लोगों को उनके पापों की सजा बहुत पहले ही मिल चुकी है। और नागराज नागरानी को दिखाते हैं
जब तुम्हारी मौत हुई थी तो राजकुमार चायवोंग भी कोई खुश नहीं थे। उन्होंने कोई आलीशान जिंदगी नहीं जी, उन्होंने अपना राजपद त्याग दिया और एक मोक्ष की जिंदगी जी और इसी तरह उनकी मौत हो गई। तो नागरानी को ये सब देखकर बहुत ही बुरा लगता है। तो नागराज कहते हैं उसके बाद।
कि जब उन लोगों का पुनर्जन्म हुआ था तब उन लोगों को बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा था और उन लोगों को जिंदा भी जलाया गया था। उन सब ने मिलकर नागरानी के साथ जो जो भी अन्याय किया था उन सब की सज़ा उन लोगों को पिछले जन्म में ही मिल चुकी है और इन लोगों ने बहुत सारे दुख भी झेले हैं, इसलिए इन लोगों की सज़ा पूरी हो चुकी है, इसलिए इन लोगों को इस जन्म में कोई भी सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। तो नागरानी ये सब देखकर फूट फूट कर रोने लगती है कि तभी वहाँ पर सारुद के पिता की भी एंट्री होती है, क्योंकि सारुद के पिता ध्यान लगा रहे होते हैं अपने बेटे की तरफ और अपने बेटे को बचाने के लिए वो खंडर में आते हैं। आगे सारुद के पिता नागरानी से माफ़ी मांगते हैं और कहते हैं, मुझे पता है हमने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, अगर तुम किसी की जान लेना ही चाहती हो तो तुम मेरी लो, मैंने ऑर्डर दिया था तुम्हें जलवाने का, लेकिन प्लीज़ मेरे बेटे को छोड़ दो।
तो नागरानी ये सब सुनकर फूट फूट कर रोने लगती है। आगे चाय वोंग भी नागरानी को संभालता है और कहता है, मुझे पता है तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ है, अगर तुम चाहती हो मेरे आत्मा को अपने साथ ले जाना तो मैं पूरे मन से तुम्हारे साथ चलूंगा और तुम्हारे दुख को कम करने की कोशिश करूंगा, लेकिन मुझे तुमसे प्यार नहीं होगा क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में एक ही बार प्यार किया है, वो भी यामिनी से। पर मैं हमेशा तुम्हें सपोर्ट करूंगा और तुम्हारे लिए दुआ करूंगा। तो नागरानी ये सब सुनकर रोने लगती है और फाइनली नागरानी का भी दिल बदल जाता है और वो सारुत को अपने प्यार के जाल से पूरी तरह आज़ाद कर देती है और उसके शरीर में उसे वापस भेज देती है। तो सारे लोग ये देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। आगे नागरानी यामिनी को भी उस श्राप से आज़ाद कर देती है। तो सारे लोग नागरानी का धन्यवाद करके वहाँ से चले जाते हैं। आगे नागराज और नाग माता नागरानी को कहते हैं, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया कि तुमने अपने बदले को यहीं पर छोड़ दिया और अपने दिल से सारी नफरतों को बाहर निकाल दिया, लेकिन ये सब करने से तुम्हारे पाप नहीं धुल पाएंगे। तुमने पास्ट में जो भी गलतियां की है उसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। दो चांद रात बाद तुम्हारा फैसला होगा कि तुम्हारा पुनर्जन्म होगा या फिर तुम्हें जहन्नुम में ले जाया जाएगा, लेकिन तुम ज्यादा फिक्र मत करो, बस भगवान की तरफ अपना ध्यान लगाओ, शायद उनका मन बदल जाए और तुम्हारा पुनर्जन्म हो जाए। तो नागरानी ध्यान में मग्न हो जाती है। आगे सारे लोग मिलकर नागरानी के लिए दुआ करते हैं कि उनका पुनर्जन्म हो जाए। तो नागरानी ये सब सुनकर बहुत ही इमोशनल हो जाती है। आगे दो चांद रात बाद यमराज आते हैं नागरानी को जहन्नुम में ले जाने के लिए, पर वो लोग नागरानी को जहन्नुम नहीं ले जा पाते क्योंकि सारुत, यामिनी, रीचा और वीर सब मिलकर नागरानी के लिए दुआ करते हैं कि उसका पुनर्जन्म हो जाए, जिस वजह से यमराज नागरानी को जहन्नुम नहीं लेकर जाते हैं और उनका पुनर्जन्म हो जाता है। तो नागराज और नागरानी अपनी बेटी को मुक्त होता देख बहुत ही खुश होते हैं और नागरानी भी। आगे फाइनली नागरानी की आत्मा पूरी तरह मुक्त हो जाती है।
इधर वीर भी ऋचा से अपने प्यार का इजहार कर देता है तो ऋचा भी वीर के प्यार को एक्सेप्ट कर लेती है और ये दोनों कपल बन जाते हैं।
आगे पाँच साल का लीप लिया जाता है, जहाँ पर सारुत की पाँच साल की बेटी होती है जिसका नाम अनाया होता है और अनाया सांपों से बहुत प्यार करती है और सांप भी उसकी सारी बातें मानते हैं। अगर वो उसे उठने को कहती है तो वो उठ जाते हैं और अगर वो उसे जाने को कहती है तो वो लोग चुपचाप वहाँ से चले जाते हैं कि तभी वहाँ पर सारुत आ जाता है और सारुत अपनी बेटी से पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रही थी? तो अनाया अपने पापा को सारी बात बताती है कि वो एक सांप से मिली और उसने उससे बात भी की। तो सारुत को ये सब थोड़ा अजीब लगता है पर वो इस बात पर कोई रिएक्ट नहीं करता। वेल फाइनली यामिनी सारुत के साथ एक अच्छी लाइफ स्पेंड करती है और उसकी और सारुत की एक प्यारी सी बेटी भी होती है जिसके साथ वो दोनों बहुत ही खुश होते हैं। आगे वहाँ पर सारुत की पूरी फैमिली आ जाती है और अनाया के साथ मस्ती करने लगती है और उनकी पूरी फैमिली उस बच्चे के साथ बहुत खुश होती है। वेल अनाया को देखकर लगता है कि वो नागरानी ही हो, क्योंकि जिस तरह अनाया नागों को कंट्रोल कर रही होती है उस तरह तो सिर्फ नागरानी ही किया करती थी। और यहीं पर ये ड्रामा खत्म होता है। वेल आपको ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।